जय हिंद, आप सभी का बहुत बहुत welcome है आपके अपने YouTube channel the smart edu for you में। और आज के इस वीडियो में उन सभी स्टूडेंट्स के बारे में बात करने वाले हैं जो काउंसलिंग प्रोसेस से बाहर हो चुके हैं या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रुक गया है या फ़ी पे नहीं कर पाए हैं तो वो बाहर हो चुके हैं काउंसलिंग से। उनके विषय में आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि वो कैसे दोबारा से काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं और गवर्नमेंट कॉलेज पा सकते हैं। अगर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हो पाया है या फिर आपने तीन हज़ार रुपये जो सीट अलॉटमेंट फ़ीस है या सीट एक्सेप्टेशन फ़ीस है उसको नहीं जमा कर पाए हैं और आप काउंसलिंग से बाहर हो चुके हैं, फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग का जो प्रोसेस है वो आप कंप्लीट नहीं कर पाए हैं या या और भी कोई समस्याएं हुई हैं जिसकी वजह से आप जो है रिजेक्ट हो गए हैं फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग से, ठीक है। तो कैसे आप गवर्नमेंट कॉलेज या फिर एडेड कॉलेज अलॉट करवा सकते हैं काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करके, इसके विषय में बात करेंगे। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कैसे आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहली बात तो यहाँ साफ-साफ लिखी गई है कि अगर कोई बच्चा फर्स्ट या सेकेंड राउंड में अगर उसको सीट कोई अलॉट होता है और वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने या फिर सीट एक्सेप्टेशन फ़ीस पे करने में असमर्थ है, जो कि तीन हज़ार रुपये है, ठीक है, या नहीं कर पाता है किसी कारणवश, तो उसको एक से तीन तक की, मतलब पहला तो बीत गया काउंसलिंग का जो पूरा समय था और दूसरा भी, ठीक है, तो पहले से लेकर तीसरे तक काउंसलिंग से वो बाहर हो जाएगा, वो सीधे चौथे में पार्टिसिपेट कर सकता है, ठीक है, और फोर्थ में उसको न्यू रजिस्ट्रेशन करने का मौका मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ ध्यान से आप लोग बात सुनेंगे कि फोर्थ राउंड का जो काउंसलिंग होगा उसमें न्यू रजिस्ट्रेशन किया जाएगा। न्यू रजिस्ट्रेशन में आपका फ़ायदा क्या है कि अगर आपका जो रिजेक्शन है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का इसलिए हुआ है क्योंकि आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट नहीं था, ठीक है, या फिर कोई और रिजर्वेशन सर्टिफिकेट नहीं था, ठीक है, इस वजह से अगर आपका रिजेक्शन हुआ था तो आप यहाँ ध्यान दीजिए कि ये रिजर्वेशन अब अगर आपके पास सर्टिफिकेट अभी भी अवेलेबल नहीं है तो इसका उपाय है, ठीक है। आपको दो चीज़ें दी जाती हैं, पहली तो कैटेगरी आपकी आपको कैटेगरी का जो है पूरा पूरा बेनिफिट दिया जाता है, तो कैटेगरी जो होगी आपकी उसको आप चेंज कर देंगे और कैटेगरी को चेंज करके आप जनरल कर देंगे, क्योंकि जनरल जो रहता है उसका कोई भी कास्ट सर्टिफिकेट नहीं लगता है, ठीक है। तो कैटेगरी को चेंज कीजिए और उसको जनरल कर दीजिए, तो इस तरह से एक आपको लाइफलाइन मिल जाएगी दोबारा से आपको गवर्नमेंट कॉलेज पाने का या फिर एडेड कॉलेज पाने का एक आशा जो है आपको मिल जाएगी, ठीक है, और मिल भी सकता है। चलिए, तो इस तरह से आप रिजर्वेशन हटा के जन, जनरल कर सकते हैं कैटेगरी चेंज करके। उसके बाद आता है आपका सब कैटेगरी, ठीक है, सब कैटेगरी भी आप चेंज कर देंगे, वहाँ पे not applicable कर देंगे। किसी का अगर मिलिट्री पर्सन या फिर फ्रीडम फाइटर या अन्य कोई और भी चीज़ें अगर चॉइस हो गई हैं और उनके वजह से वो सर्टिफिकेट नहीं दिखा पाए और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रुक गया उनका, ठीक है, या फिर इसके अलावा और कोई भी आरक्षण, ठीक है, अगर जो है उनको मिलना मिल के उनको कॉलेज तो अलॉट हो गया था लेकिन वो सर्टिफिकेट नहीं दिखा पाए, इस वजह से जो है उनकी काउंसलिंग में जो एडमिशन है, ठीक है, एडमिशन का जो प्रोसेस है वो रोक दिया गया है। तो वो क्या करेंगे, फोर्थ राउंड में न्यू रजिस्ट्रेशन करते समय अपने रजिस्ट्रेशन में परिवर्तन कर देंगे और इस तरह से दोबारा से वो काउंसलिंग करा पाएंगे, ठीक है। काउंसलिंग कराने के लिए आपको सबसे पहले तो ये जानना होगा कि पूरे यूपी में किस किस कॉलेज में कितनी कितनी सीटें बची हुई हैं, ठीक है, उसकी लिस्ट जो है कॉलेज की लिस्ट जो है 2021 में जितनी भी सीटें बचेंगी फोर्थ राउंड के लिए, ठीक है, उनकी लिस्ट जो है आपको jeecup के ही वेबसाइट पर उपलब्ध करा दी जाएंगी, ठीक है। तो इसके लिए अगर आपको जानकारी चाहिए, ठीक है, और आपका जो रैंक है बिना रिजर्वेशन के आपके रैंक के अकॉर्डिंग आपको कौन-कौन सा कॉलेज अलॉट हो सकता है, ठीक है, पर्सनली एक एक स्टूडेंट अगर पूछना चाहता है तो इसके लिए जो डिस्क्रिप्शन में दो नंबर दिए गए हैं उन दोनों में से किसी को भी डायल करके आप Paid Advice ले सकते हैं और ये जान सकते हैं कि कौन-कौन सा कॉलेज में सीटें बची हुई हैं और कौन-कौन से कॉलेज में आपको अलॉटमेंट मिल सकता है, ठीक है। लेकिन याद रखिएगा ये पूरे यूपी के लिए है, ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि जो कॉलेज आप कह रहे हैं उसमें सीटें बची ही हों, ठीक है, लेकिन मैक्सिमम के कंडीशन में, ठीक है, मैक्सिमम कंडीशन ऐसी है जिसमें प्रत्येक कॉलेज में ज़रूर मिनिमम एक सीटें और मैक्सिमम आपकी 10 से 12 सीटें बची रहेंगी फोर्थ राउंड काउंसलिंग में, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको मेरी बात जो है समझ में आई होगी और दोबारा से आप काउंसलिंग करा सकते हैं, ठीक है, ये बात सुन करके आपको खुशी मिली होगी, ठीक है। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट किसी अन्य वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें।